बुरहानपुर चिले के शापूर थाना छेत्री के ग्राम, फोकनार, तुरक गुराडा और बड सिंगी के 29 किसानों के साथ धोखधरी के आरूपियों की गिरफतारी के लिए बुरहानपुर S.P. देविंद्र कुमार पाटिदार ने नगद इनाम की घोशना की है मामलत अब सामने आए जब किसान किशोर महाजन ने इन तीनों गाउं के 29 किसानों के साथ मिलकर शापूर थाने में शिकायत दर्च करवाई उन्होंने आरूप लगाया कि जितेंद्र महाजन और आरंभ ट्रेंडिंग कमपनी के संचालक जॉक्टर प्रफुल पाटिन ने किसानों से मक्का की फसल खरीदने के नाम पर करीब 30 करूर रूपे की धोखा धड़ी की है किसानों का आरूप है कि आरूप यू ने फसल खरीदने के बाद उन्हें भुखता नहीं किया इस मामले में शापूर थाने में धारा 420-406-34 के तहट मामला दर्श किया गया है लेकिन अब तक पुलिस आरूपियों का कोई सुराग नहीं लगा पाई इस पे देविंद्र कुमार पाटिदार ने इस मामले की गंभीरता को देखते हुए आरूपियों की गिरफतारी के लिए 5-5 हजार रूपिय का नगद इनाम खोशित किया है जो भी वेक्ती आरूपियों के बारे में जानकारी दिया जा उन्हें गिरफतार करने में मदद करेगा उसे कुल 10 हजार रूपिय का इनाम दिया जाएगा साथ ही सूचना देने का नाम गुप्त रखा जाएगा पुलिस टीम आरूपियों के ठिकानों पर दबिश दी रही है लेकिन अब तक कोई सफल ताहान नहीं लगी है मामले की जाँच और आरूपियों की गिरफतारी के प्रयास लगतार चारी है